Good morning all of you. आज का हमारा topic है Valve timing. इस topic के antargat ham janenge Valve timing का परिचय, Valve timing से जुड़े हुए शब्द valve lead, valve lag और Valve overlap के विषय में जानते हुए सैद्धांतिक Valve timing diagram और वास्तविक Valve timing diagram के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का topic Valve timing. Engine के इनलेट और एग्जॉस्ट स्ट्रोकों के दौरान वाल्वों को सही समय पर खोलने व बंद करने की क्रिया है, जिसे Valve timing कहते हैं। इसे जिस रेखाचित्र द्वारा दर्शाया जाता है उसे Valve timing diagram कहते हैं, अथवा यह डायग्राम क्रैंकशाफ्ट के रोटेशन के साथ वाल्व की स्थिति को बताता है कि वाल्व कब खुला है या बंद है। प्रत्येक इंजन निर्माता सभी लोड और स्पीड के दौरान अधिकतम पावर या आउटपुट प्राप्त करने के लिए अपने इंजन के डिजाइन के अनुसार Valve timing निश्चित करते हैं। valve lead, समय से पूर्व वाल्वों का खुलना valve lead कहलाता है। समय के बाद तक वाल्वों का खुला रहना valve lag कहलाता है। और वह पीरियड जिसमें इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व दोनों एक साथ खुले रहते हैं overlap ऑफ वाल्व कहलाता है। सैद्धांतिक Valve timing diagram, देखिए ये, ये जो चित्र है इसमें ध्यान से देखिए। हम सैद्धांतिक रूप से जब पढ़ते हैं तो देखते हैं कि पिस्टन है, सॉरी सिलेंडर, सिलेंडर में पिस्टन, जब पिस्टन सक्शन स्ट्रोक में टीडीसी से बीडीसी की ओर को मूव करता है, यानी यहाँ से यहाँ तक जब पहुँचता है तो एक स्ट्रोक होता है। इसमें कहते हैं, यहाँ हम सैद्धांतिक रूप से कहते हैं यहाँ पे टीडीसी पे इनलेट Valve Open हो जाता है और बीडीसी पे बंद हो जाता है, यानी पहला स्ट्रोक। दूसरे स्ट्रोक में दोनों वाल्व बंद रहते हैं और पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर चलता है, यानी कंप्रेशन स्ट्रोक खत्म हो जाता है। कंप्रेशन स्ट्रोक खत्म होने के बाद पावर स्ट्रोक में यहाँ पे अगर पेट्रोल इंजन है तो स्पार्क हो जाएगा और डीजल इंजन है तो फ्यूल इंजेक्ट हो जाएगा और पावर प्राप्त होगी और यहाँ से बीडीसी तक पावर प्राप्त होगी। बीडीसी पे यहाँ पे एग्जॉस्ट Valve Open हो जाएगा और टीडीसी पे पहुँच के यहाँ पे एग्जॉस्ट वाल्व बंद हो जाएगा। सैद्धांतिक रूप से ये कहा जाता है, पर ये व्यवहारिक रूप से ये सत्य नहीं है, ये सैद्धांतिक रूप से है, व्यवहारिक रूप से ये Valve timing diagram नहीं दर्शाता सत्य को। वास्तविक Valve timing diagram ये है, इसके बारे में जानते हैं वास्तविक Valve timing diagram. अब इसमें देखिए दो गोले बने हुए हैं। सबसे पहले पहले वाले को देखिए जिसमें ब्लू कलर दिखा रखा है, ये ब्लू कलर जिसमें दर्शा रखा है ये सक्शन है, और जो ये रेड कलर दिखा रखा है ये एग्जॉस्ट है। अब आप इसको ध्यान से देखिएगा, यहाँ से ये एक लाइन से टीडीसी और इसी लाइन के दूसरी साइड बीडीसी दिखा रखा है, यानी टॉप डेड सेंटर और बॉटम डेड सेंटर। ये है, ये टीडीसी, ये बीडीसी। अब इनलेट स्ट्रोक को देखिए, सबसे पहले ये एग्जॉस्ट स्ट्रोक में 18 डिग्री पहले खुल जाता है टीडीसी से, ये valve lead हो गई, 180 डिग्री अपने स्ट्रोक के दौरान सक्शन के दौरान खुला रहा और अट्ठावन डिग्री कंप्रेशन स्ट्रोक में खुला रहा, यानी valve lag. अब अगर एक टोटल खुला की बात है तो 18 की लीड हो गई, प्लस 180 इसका हो गया, प्लस अट्ठावन इसका हो गया, तो ये हो गया दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन डिग्री इनलेट वाल्व की ओपनिंग। उसके बाद जब कंप्रेशन स्ट्रोक स्टार्ट हुआ अट्ठावन के बाद, तो यहाँ पावर स्ट्रोक से टीडीसी से तेईस डिग्री पहले अगर पेट्रोल है तो स्पार्क हो जाएगा और अगर डीजल है तो फ्यूल इंजेक्ट हो जाएगा। और ये टीडीसी में आने के बाद पावर जब स्टार्ट हुई तो लगभग अट्ठावन डिग्री पहले बीडीसी से एग्जॉस्ट वाल्व खुल जाएगा और अपना पूरा स्ट्रोक के दौरान, यानी ये बीडीसी एक सौ अस्सी अंश पूरा खुला रहेगा और उसके बाद सक्शन स्ट्रोक के दौरान भी 18 डिग्री तक खुला रहेगा। तो इसमें भी टोटल दो सौ छप्पन डिग्री खुलेगा, अट्ठावन valve lead, एक सौ अस्सी इसके अपना स्ट्रोक और 18 लैग, तो ये भी दो सौ छप्पन डिग्री खुलेगा। अब इसमें देखिए ये लीड और लैग तो बता दिया, overlap देखिए जैसे ही सक्शन स्ट्रोक में 18 डिग्री पहले यहाँ इनलेट वाल्व भी खुल जाएगा और 18 डिग्री बाद तक एग्जॉस्ट खुला रहेगा, यानी ये दोनों वाल्व एक साथ 36 डिग्री खुल रहे हैं। तो ये कोण जो है Valve Overlap कहलाएगा, जिस पीरियड में दोनों वाल्व एक साथ खुले रहेंगे। आइए इसे एक Working Animation के साथ Valve timing diagram को देखते हैं। ये देखिए सक्शन, कंप्रेशन, पावर और पावर में ये एग्जॉ-, ये खुल गया एग्जॉस्ट, यहाँ से ये जब इनलेट भी हो रहा है और एग्जॉस्ट भी होगा, देखिए अभी देखिएगा आप क्षेत्र में, ये देखिए ये overlap का पीरियड है, सक्शन और कंप्रेस, सक्शन और एग्जॉस्ट एक साथ हो रहा था, देखिएगा ये। तो Valve timing diagram मुख्य रूप से इस प्रकार काम करता है। ये जो डिग्रियां दर्शाई गई थी ये प्रत्येक इंजन निर्माता अपने इंजन के डिजाइन के अनुसार रखता है। आशा करता हूँ आपको आज का topic समझ में आया होगा। धन्यवाद।